Everyone, welcome to my channel RaisedToPower by Suman Sindhwani, chapter 6 integers, exercise 6.2 and question number 4. Question is find the sum of pair of integers given है या फिर थ्री थ्री integers गिवन है हमें सी और डी पार्ट्स में, जिनका हमने सम फाइंड करना है। इससे पिछला जो हमने क्वेश्चन किया था तो हमें प्लस की फॉर्म में लिख के दिया हुआ था कि इनको आपने ऐड करना है। अब अलग अलग integers गिवन है और हमें उनको ऐड करना है, उनका सम फाइंड करना है। मतलब 137 में ऐड करना है, किसको ऐड करना है? माइनस थ्री हंड्रेड फिफ्टी फोर को। जब दो साइन इकट्ठे आ जाते हैं तो हम सेकंड वाले साइन को ब्रैकेट में पुट कर देते हैं। तो आपने देखा होगा पिछला क्वेश्चन हमें इसी फॉर्म में गिवन था। अब ये फॉर्म हमने खुद बनानी है। उसके बाद सेम क्वेश्चन है जैसे हमने पहले किया क्वेश्चन नंबर थ्री कि 137 में ऐड करना है माइनस का 354, ब्रैकेट हमने खुद बनाई है और ब्रैकेट हटानी है। अब 137 प्लस के साथ ब्रैकेट हटाएंगे तो माइनस का 354 ऐसे ही आ जाएगा। अब आप देखो ये प्लस का साइन है, इसके अंदर साइन नहीं है तो प्लस का ये 137 प्लस का है, 354 माइनस का है, यानी एक पॉजिटिव इंटीजर है और एक नेगेटिव इंटीजर है। तो क्या करेंगे हम, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव इंटीजर होता है तो हम क्या करते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं और 354 में से 137 को आप माइनस करोगे, साइड में लिख के देख लो, 354 में से आप 137 को माइनस करोगे तो क्या आएगा, 14 माइनस सेवन सेवन फोर, यहाँ पे 4 बचेगा आपके पास, 4 माइनस थ्री वन और 3 माइनस वन टू, 217 बचा। अब आप बताओ साइन किसका आएगा, माइनस का, क्योंकि आपने 354 में से माइनस किया है और 354 माइनस का था इसलिए साइन माइनस का आएगा। इसी तरह से बी पार्ट में देखो ऐड करना है आपको किसको, माइनस फिफ्टी टू में ऐड करना है 52। अब माइनस फिफ्टी टू में ऐड करने के लिए प्लस का साइन डाला, इसके पास कोई साइन नहीं था लगा हुआ तो मैंने ब्रैकेट बनाई नहीं, अपने यहाँ ब्रैकेट बनाई नहीं। अब ये सिंपल क्वेश्चन हो गया, माइनस फिफ्टी टू प्लस के फिफ्टी टू, यानी एक नेगेटिव है और एक पॉजिटिव है, तो क्या करोगे आप, माइनस करोगे, किस में से करोगे, 52 में से 52 को माइनस करोगे तो क्या बचेगा, जीरो। चाहे आप इसमें से माइनस करो चाहे इसमें से माइनस करो, दोनों सेम है ना। तो 52 में से 52 माइनस किए जीरो आ गया। अब साइन किसका आएगा, प्लस का या माइनस का? जीरो कभी ना पॉजिटिव होती है ना नेगेटिव होती है, वो जीरो ही होती है और जीरो के साथ कोई साइन नहीं आता, तो इसका आंसर हमारे पास आ गया जीरो। इसी तरह से सी पार्ट है हमारे पास, देखो यहाँ सी और डी पार्ट में थ्री थ्री integers हैं जो हमें ऐड करने हैं। तो उसी तरह से ऐड करने के लिए पहले प्लस का साइन डालेंगे, जैसे माइनस थ्री हंड्रेड ट्वेल्व में ऐड करना है थर्टी नाइन, या अलग से साइन नहीं था तो ब्रैकेट नहीं बनाई, और फिर इसमें और क्या ऐड करना है 192, यहाँ भी इसके पास कोई साइन नहीं था, मतलब ये प्लस के थे तो ये सीधे सीधे प्लस के आ गए, तो हमें ब्रैकेट बनाने की जरूरत नहीं पड़ी। तो minus three hundred twelve plus thirty nine plus one ninety two, इनको ऐड करना है। तीन नंबर है, हमने दो दो नंबर्स को लेके ऐड करना है। जैसे हमने पहले वाले क्वेश्चंस में टू टू integers को ऐड किया था वैसे ही ऐड करेंगे। पहले हम माइनस थ्री हंड्रेड ट्वेल्व और थर्टी नाइन को ऐड करेंगे। आप वन नाइन्टी टू को मत देखो कि ये है कि नहीं है। जब इन दोनों को ऐड करेंगे तो आप देखो ये नेगेटिव इंटीजर और ये पॉजिटिव, यानी एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव है तो क्या करोगे आप, माइनस करोगे। थ्री हंड्रेड ट्वेल्व में से थर्टी नाइन को माइनस करोगे तो ये आ जाएगा टू हंड्रेड सेवेंटी थ्री। साइन किसका आएगा, माइनस का, क्योंकि आपने थ्री हंड्रेड ट्वेल्व में से माइनस किया था तो थ्री हंड्रेड ट्वेल्व का जो साइन है माइनस वही आएगा। इसके बाद बचा था हमारे पास नंबर प्लस का वन नाइन्टी टू। फिर से देखो एक नेगेटिव इंटीजर एक पॉजिटिव इंटीजर, फिर से हम वही करेंगे, एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव है तो क्या करेंगे, फिर से माइनस करेंगे। टू सेवेंटी थ्री में से वन हंड्रेड नाइन्टी टू को माइनस करेंगे, साइड में माइनस करके देख लो आप, टू सेवेंटी थ्री में से one ninety two, three minus two one, seven में से नाइन नहीं जाता, बोरो लोगे आप, seventeen, seventeen minus nine eight और यहाँ one minus one zero, eighty one आ जाएगा। अब साइन देखो कौन सा आएगा, टू सेवेंटी थ्री का साइन आएगा, क्योंकि टू सेवेंटी थ्री में से हमने इस वन नाइन्टी टू को माइनस किया था तो ये आ गया माइनस का एट्टी वन और ये हमारा आंसर हो गया। इस तरह से थ्री integers हो तो हम टू टू को लेके बारी बारी से उनको सोल्व कर सकते हैं। सेम डी पार्ट है हमारे पास, यहाँ भी थ्री integers को ऐड करना है। देखो माइनस फिफ्टी में ऐड करना है, अब इसके पास भी अपना साइन है ना, तो इसको हम ब्रैकेट में लिख देंगे। साइन नहीं होता इसके पास तो हम और साइन ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं थी, वही का वही साइन एज it is लिख देते। इसके बाद ऐड और किसको ऐड करना है, थ्री हंड्रेड को। इसके पास भी अलग से कोई साइन नहीं है तो एज इट इज आ गया। मतलब अगर प्लस के साइन होते तो एज इट इज आ जाते हैं, एक प्लस का और एक माइनस का होगा तो दूसरे वाला साइन ब्रैकेट में। अब फिर से क्या करेंगे, ब्रैकेट ओपन करेंगे, minus fifty as it is, plus के साथ ब्रैकेट खोलेंगे तो अंदर वाला साइन ऐसे ही आ गया और ये भी ऐसे ही आ गया। फिर से थ्री integers को सोल्व करना है, पहले इन टू को सोल्व करेंगे। अब ये देखो दोनों कैसे हैं, दोनों नेगेटिव integers हैं तो क्या होंगे, ऐड, सेम साइन वाले integers ऐड। टू हंड्रेड में फिफ्टी ऐड करोगे टू हंड्रेड फिफ्टी, साइन किसका आएगा, माइनस का, क्योंकि आपने माइनस माइनस वाले जब ऐड किए तो वो सारे माइनस के ही बनेंगे। इसके साथ था प्लस का थ्री हंड्रेड, अब एक नेगेटिव इंटीजर है एक पॉजिटिव इंटीजर है तो क्या करोगे, माइनस करोगे।
एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव में हमेशा माइनस होती है। तो 300 में से 250 माइनस करोगे 50 आएंगे। साइन किसका आएगा? 300 का, क्योंकि 300 में से आपने 250 को माइनस किया, यानी प्लस 50। प्लस का साइन हम लगाएं ना लगाएं, वो ऑटोमेटिकली अंडरस्टूड होता है कि साइन नहीं लगाया तो वो प्लस का ही है। तो I hope आपको ये क्वेश्चन नंबर 4 integers की एडिशन अच्छे से समझ में आ गई होगी। Keep practicing. Thank you.